29 एप्रेल को हिंदी सिरिमा ने एक्टर इर्फान खान को खोया था। अब इर्फान खान के निदन के एक दिन बाद 30 एप्रेल 2020 को रिशी कपुर अर्लविदा कह गए। बैक टू बैक दो दिगज अभीनेताओं को गवा देना फिल्म इंडेस्ट्रे के लिए बहुती बड़ा जटका है। बॉल्यूट के सबसे बड़े परिवार कपुर खांदन के चिराक। रिशी कपुर ने अपने परिवार के रहा पर चलकर फिल्मों में अपनी किसमत आजमाई। 1973 में बॉबी फिल्म के साथ उन्होंने बॉल्यूट में डेबू किया। और उसी फिल्म के लिए उन्हें फिल्म फेर एवोर्ड भी मिला। तब से लेके आज तक वहर किसी के दिलों पर राज कर रहे थे। हाला कि 1970 में राज कपुर की फिल्म मेरा नम जोकर में रिशी कपुर एकबाल कलाकार की भुमिका में हमें नजर आए। बॉल्यूर की सबसे बड़ी फैमिले यानि कपुर खांदान में रिशी कपुर का जनम 4 सितमबर 1952 में हुआ। बॉबी दबॉडी प्रेम रोग, 102 नौट आउट, दामीन, हीना ऐसी सेकड़ों फिल्में थी जिसमें रिशी कपुर ने शानदार काम किया था। उन्होंने हर किसी को अपना दीवाना बनाया, फिर चाहे वो रोमांस वाली फिल्म हो या फिर एक्शन। रिशी कपुर ल्यूके मिया नामक बिमारी से पिछले 2 साल से लड़ रहे थे। अस्पताल ने उनके लिए आखरी दम तक कोशिश की, पिछले साल वो जब विदेश से इलाज करकर वापस आये तो काफी खुश थे और हर किसी से मिलना चाहते थे, लेकिन ये बिमारी से वो दूर ना जा सके। जब रिशी कपूर ने अपने आखरी सास ली तब उनके साथ पतनी नीतु सिंग भाई रंदिर सिंग और बेटा रंबिर कपूर था। की। रिशी कपूर जैसे महान कलाकार को खो देना ये बहुती बड़ी दुक्की बात है। इसलिए उनके अब तक के जरने के लिए हमारे चैनल के और से उन्हें सलाम।